अब आपका नॉड़ाड़ी इस के एक और एपिसोड में और आज हम आए हैं गार्डन गलेरिया मॉल नॉड़ा में और आज हम जाएंगे टॉइ बॉइ की काफी पॉपुलर क्लब है गार्डन गलेरिया में और नाइट लाइफ के लिए बेस्ट है चलो आपका टाइम अलगी एंबियंस था अलगी फीलिंग थी आओ मेरे साथ आओ यहां प्रॉपर साउंड बज रहा था काफी अभी हम दुपैर के टाइम है बट एंबियंस फील हो रहा था पहले मैं आपको थोड़ा एक्स्प्लोर करवा देता हूं यहां सोफा सिटिंग थी सामने टेबल च करने आये थे आज है 19th of Feb और बड़े थोड़ा पहले था बटाची डेड़ स्पेशल है इसलिए आजू लोग बनाए जा रहे हैं टॉइ पोई काफी अच्छा है में लगा मनला पूरा कॉर्परेट आया हुआ था वह अपने एंजॉय कर रहा था डांसिंग फ्लोर भी अच्छा बन रहा है लाइटनिंग लाइटनिंग तो कमाल करता ही है कि टॉइ बोई का यह जो लोगो है ना बहुत दासू लग रहा था और आउट्डोर सेटिंग भी काफी अच्छी थी से चालेस बंदें आराम से बैठ सकते हैं कि चलो याँ खाने में कंसंट्रेट करते हैं फूड मैंनियों अगर बात की जाए तो रीजनेबल है चार्सो पांच सो में एक साटर आजाता है एक बात तो है यार कॉलेज वाले दोस्तों साथ बैठ के वही पुरानी बाते करना टाइम स्पैंड करना गेट टूगेधर करना मज़दार सीन तो होता है हफते में एक बाप पार्टी तो होनी है चाहिए तो पार्टी नाइन आज सेटरडे नहीं है वैसे फिर भी क्राउड़ेट था और आगए हमारे लाला जी इसका नाम शिवांच है आप सब जानते ही हो और हम इसे प्यार से लाला बलाते हैं मोटी पार्टी है चलो दोस्तो हमारे खाने का ओर्डर यही करता है बंदा और इसको मैंनी के जीरत नहीं पड़ती चलो यार अच्छा क्राउड था पूरा देखो मैदार सीन उट रहता जबकि अभी तो दिन था भाई तो वही थोड़ी कॉलेज की बाते कर दिए फिर खाना ओर कर दिया जैसे जैसे खाना आ रहे हैं मैं टिकिश करके थोड़ा आपको रिव्यू भी दूंगा और आप भी देखते हैं हमने क्या-क्या ओर्डर किया है क्योंकि जब हम ओर्डर करते हैं तो पता नहीं क्या-क्या ओर्डर करते हैं और कुछ भी नहीं चोड़ते तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं लेट मी टेस्ट और गिवनी फीडबेक की खाना कैसे बनाएं नो डाउट खाना द अच्छा बनाएं अच्छा बनाएं कहीं का भी अगर हम क्लबिंग या फिर किसी भी कैफे का प्लान करते हैं तो दो चीज बहुत इंपर्टेंट होते हैं एक है एम्बियंस वह यहां का बहुत अच्छा है लाइटिंग्स और दूसरा फूड खाना टेस्स करता है और सीरियसली बहुत यमी था और आप याप चिंता मत करो खाना तो मौडर करते ही जाएंगे करते ही जाएंगे लाइगे और उस करते ही जाएंगे कि कहते हैं इनसान का दिल का रास्ता पेट से होते हुए जाता है हमने इस बात को थोड़ा सीरियस जादा ही ले लिया है तो करते हैं पहले पेट पूजा फिर काम दूजा चलो टॉइ बॉइ गार्डन गलेरिया में काफी अच्छा बन रखा है अगर आपको मौका मिले तो एक वार यहां जाके एक्सप्रोर्स जरूर करना इंडोर सिटिंग तो काफी अच्छी है आउट डोर भी थोड़ी दिर बैठते हैं और मजा लेते हैं क्योंगी आउट डोर भी का आइटम ओडर कर लिए सामने मौल ओफ इंडिया है और नजारा गाफी अच्छा था और हम लोग बैठके बस अपना गपे मार रहे थे तो वही पुराने दिन कॉलिज की बाते कॉलिज की यादे वही मुमेंस याद कर रहे थे बात कर रहे थे शिकर का अचानक से मन कर गया क हुआ दिखाता है अपे अचानक से मौत यह थे रहे पर फिल्क आपर है अगर प्रफ हमारे के अच्छा ओड़न जाओंगा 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 जी ओए क्या होता है गोई यह बंदा ऐसा है होता ने गोवा का प्लैन बनाते हो और बनना नहीं जाता है गोवा के प्लैन बनते हैं बनते रह जाते हैं उनमें से यह बंदा